गुडुविनिंग आज देखिए यहां पर एक जो नोटिफिकेशन आपका जैसे विज्ञान और आपका प्रावेद्दीक विवाग जो बिहार सरकार का उनकी तरफ से विज्ञापन जारी किया गया है यहां पर विज्ञापन का नंबर जैसे के जारी कर दिया गया है अपका प्रावेद्दीक की प्रावेद्दी की अबड़ी इन्पन के प्रावेद्दी के लिए आपकों के अबugen कर पाएंगे जतने जो गत्री तेंथ फास केंडिडेट है इस जो वेकेंसी के उपर आपलाई कर सकते हैं ठीक है और इसमें ओनलाइन आवेदन करने के लिए जो है निमंत्रित किया गया है जो की आपका देखिए 23 September 2022 से आप आवेदन कर सकते हैं और इसका जो अनतीम्ति थी थी है यहाँ पे online आवेदन करने के जो अनतीम्ति थी है 31 October 2022 तक आप आप आवेदन कर सकते हैं ऑक जो आपका कारियल परिचरी है जिसको office assistant कहते हैं यहाँ पर total जैसे vacancy के बात करें यह जो वीडियो में जो इस notification का जो complete information है जो संपुन जानकरी में हम cover करेंगे सबसे पहले इसका वेकेंसी डिटेल्स को जैसे टोटाल वेकेंसी है वेकेंसी को किस तरह से बाटा गया है कोटिवार किस तरह से इसको बाटा गया है ठीक है और next इसके लिए eligibility criteria क्या आपका educational qualification क्या चाहिए उसके साथ साथ आपका age limit क्या होना चाहिए और जो आवस्चिक टॉक्मेंट्स तमाम डॉक्मेंट्स क्या चाहिए ठीक है उसके बाद third stage में हम बात क जो है discuss करूंगा बिहाराज्य के सभी जो तमाम जो candidate से इंट्रेस्टेड और इलिजिबल जो candidate से सबको निवेदन करूंगा आप लोग जो है इस वीडियो में मरे साथ सुरु से लेकर अंतक सहयम के साथ जो है इस वीडियो को देखे ठीक है ताकि मैं चाहता हूँ एक वीडियो में आपका पूरी जो है जानकरी इस notification के बारी में इस आपको क्लियर हो जाए और इससे पहले एक चीज कहना चाहूंगा जो candidate फस्टेम इस चैनल को विजिट कर रहे है या पहरे से विजिट करते आ रहे है ठीक है अगर आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो जल्द से चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको लगातार job update मिलते रहेगा चाहे वो बिहर गवर्मेट का job हो चाहे आपका central government किसी भी job हो ठीक है आपको daily basis पर update मिलते रहेंगे सेकेंड चीज कहना चाहूंगा अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आता है पका एक like जरूर कर देना और ज्यादा स्यार कर दो इसको आपका जो फ्रेंड की बीच में ठीक है आपका ask products में जो बच्चे आप आप से contacted है ठीक है आपको contact list में उनको share कर दीजिए हो सकता है उनमें से कोई वर्चा जो है इस पत के लिए eligible हो सकता है आपकी देखिए एक छोटी सी share की मज़े से हो सकता है किसी का जिन्दी का कुछ बदलाव आ सकता है चलिए अभी इसका जो detailed notification के पर चलते हैं देखिए जैसे मैंने total vacancy के पर बात किया देखिए 238 vacancy है इसमें देखि हो मेट्रिक पास होना चाहिए इसमें कोई percentage नहीं दिया गया है यहां पर देखिए जो पोस्ट आपका अनारिखित के लिए 99 vacancy है उसमें से 33 vacancy आपका महलाओं के लिए ठीक है और देखिए आर्थिक रुफ से जो कमज़र बर्ग के जो जो केंडिडेट से उसमें 24 है उसमे 65 vacancy है उसमें 15 vacancy आपका महलाओं के लिए ठीक है और अनुश्यति जनजाती के लिए 2 है और उसमें से अनुश्यति जनजाती के महलाओं के लिए 1 है ठीक है और पिछले बर्ग के जो महला है उनके लिए 8 vacancy दिया गया है ठीक है और टोटल vacancy जैसे 238 में से 71 vacancy आपका यहां पर देख सकते हैं जो यह आपका भिजन जो दुरुस्थी दिवैयंग के लिए इस में तीन वेकंसी रखा गया है और मुखबदीर आपका जो डिडिये इसके दो वैकंसी जो कि आपका मुखबदीर बाला व्हाइब उनके लिए जैसे और भी दो व्हेंची जैसे इसको जो निवनतम जो सिक्षण की योग्यता इस पोस्ट के लिए क्या चाहिए यहां पर देख सकते हैं जो मिनिमुम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जिसको कहते हैं यहां पर मेट्रिक पास होना चाहिए यह समक्षक होना चाहिए ठीक है इसके अलबा और कुछ नहीं मांगा है आरक्षन देखिए आरक्षन जो खास करके बिहाराज्य के जो मुल निवाशी है बिहाराज्य के मुल निवासी होना अनिवार है तब ही जाकर आपको आरक्षन मिलेगा देखर कोई its being वार से बिहाराज्य के अलावा other state से apply करना चाहते हैं आप apply कर सकते हैं सिरॉप आप डिजर्ब category से लίए आप आवेधन करेंगे ठीक है और किसी डिजर्ब category में आप वेधन बताना चाहूँगा आपका भर जिए जो मूल निबंशी प्रमाण पत्र जो ओपको जो शक्षम प्राधिकारी के द्वरा निर्गत करना होगा बट ये इसका जो अंतिम्तिति थी है जैसे अप्लिकेशन का जो अंतिम्तिति थी क्रिमिलेयर रहीत प्रमान पत्र जो है आपको भौति गुप से वह त्यार होना जब आप अपलाई कर रहे हैं तब तक वह आपके पास होना चाहिए ठीक है तब जाके आप इसको आप अपलाई करेंगे नेक्स्ट अभी बात करेंगे जो केंडिडेट्स आरक्षन का दावा कर करते हैं तब कि अरक्षन का दावा करने वाले जितने बी जो विभाइत महिला हैं वो उनका जाती और क्रिमिलेयर रहीत प्रमान पत्र जो तयर करेंगे एक तो जाती प्रमान पत्र तयर करेंगे दूसरी जो criminal है रहित प्रमान पत्र तयार करेंगे वो उनका पीता का नाम से निर्गत किया होना चाहिए मतलब जैसे जो विभाईत महिला है वो जैसे उनका नाम रहेगा डटर अप उनका पीता का नाम रहेगा वाइप अप ऐसे करके नहीं होगा वाइप फलाना सिंग करके नहीं होगा डटर अप राम सिंग जो भी आपका पीता का नाम है उसी सब से पीता की नाम से निर्गत किया होना चाहिए ठीक है यहां पर उसी तरह से देखिए आपका दिभ्यांग जो अभेर्थी है उनके लिए भी जो दिभ्यांगता सार्टिफिकेट जो है आपको जो कंसर्ण सक्षम प्राधिकारी से आपको अप्रीव कोराना होगा ठीक है यहां पर दूसरे एक चीज मवताओंगा जैसे आपका दिभ्यांगता संब्धित आपका आरेक्ष्ण का जो दावा करने वाले जो दिभ्यांग अभेर्थी है ठीक है उनको काउंसिलिंग के समय काउंसिलिंग के समय पर समान जो आपका दिभ्यांगता प्रमाना पत्र जो स सब्मिट करना होगा ठीक है नेक्स्ट यहां पर बात करेंगे आपका देखिए जो सभी जो बांशित आपका प्रमान पत्र जितने भी आपका प्रमान पत्र है जो इसमें ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तीथी तक निर्गत होना अनिवारी है यहां पर बिल्कुल क्लि अगर बात करें आपका निम्नतम जो आईउ सिमा है देखिए यहां पर 18 साल रखा गया है ठीक है अनार खित बर्ग के जो पूरुष है उपर 37 येर्ज तक इस पत्र के लिए आवेदन कर पाएंगे अनृउस्चित जहाती जन जाति के पूरुष और महिला है जो इस पोस्ट के लिए आपेदन कर पाएंगे इसके इलाबा जो दिभ्यांग केंडिडेट से उनको अत्रिक और दोस साल की जो है इसमें जो एज रिलाक्सेसन मिलेगा और आपना कैटेगरिवाइज दस साल और आपको दिये जाएंगे ठीक है नेक्स्ट अभी बात करेंगे यहां देखिए आपका चाहन प्रक्रिया चाहन प्रक्रिया में आपको बिल्कुल क्लियर करा दना चाता हूं आपको इसमें कोई रिटेन एग्जामिनेशन पगरा कि देने की जोरूत नहीं है इसमें क आपको जितना जो प्राफ तंक है उसके आधार पर आपका फाइनल जो मेंदा सुची त्यार किया जाएगा ठीक है मतलब इन अडर अफ मेरिट देखा जाएगा जो सबसे ज्यादा नमबर लखने वाले एकड़िंटू जो वेकेंसी डिटेल से उसी इसाब से जो सबसे ज्य जो किया जाएगा ठीक है एक तो सबसे पहले आपका मेट्रिकूलेशन का परशंटेज देख्वा जाएगे ठीक है और परसंटेज के आधार पर एक प्रोविजनल मेरिटी सबसे पहले तायर किया जाएगा और वेकेंसीके अनुसार उसका तीन गुनना केंडिट्स को जो in order of merit ठीक है in order of आपका merit जो provisional merit के आधार पर जो आपका percentage के आधार पर जो provisional merit list मनेगा और vacancy को मध्यनजर रखते हुए ठीक है तीन गुना vacancy जापका जितना vacancy जैसे 238 vacancy उसका तीन गुना जो सही जो satisfactory जैसे document verification होने के बाद in order of merit आपका final मैदा सुची त्यार कर दिया जाएगा यहां पर देखिए online आवेदन करने की जो समर्पित करने की समध में यहां पर जो जानकरी कुछ दिशा निर्देश जो यहां पर दिया गया है जो candidate इसको पढ़ना चाहते हैं देखिए सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा यह जो website है इसी website में आप आप लोगों को सबसे पहले registration करना होगा उसके साथ registration करने के बाद आपको जैसे user ID और password मिल जाएंगे उसके बाद इस website में आपको online आवेदन करना होगा यहां पर देखिया online जो आवेदन करने के लिए सभी जो सभी प्रकार के जो दिशान निर्देश यहां पर दिया गया है जो candidate को पढ़ना चाहते हैं ठीके विश्त्री से आप लोग यहां पढ़ सकते हैं बट एक चीच जो जो अप्लिकेशन करते समय देखिए एक जगा आपका नेम एज पर आधार ऐसे करके आएगा और आपका येर येरफ बार्त पर आधार जहां मांगेगा आपका आधार कार्ड में जो जिस प्रकार का करना किस तरह से उप्लूड करना कितनी आपका जीपीजी फरमेट का साइस क्या होगा ये तमाम जानकरी यहां पर दिया गया है जो पढ़ना चालते हैं पढ़ सकते हैं यहां पर अगर candidates का certificate में अगर इस तरह से है वो concerned आपका जो आपका education department से आपका इसको conversion करने का convert करने का जो certificate वो भी उनको मतलब submit करना होगा ताकि उस आधार पर उसकी आधार पर जो है आपको इसका जो CGPA को इसमें convert किये जाएंगे बदला जाएंगे परसेंटेज में बदला जाएंगे ठीक है next देखिए यहाँ पर जो आपका बवध्य और जो शक्रिय और जो mobile नंबर आपका है जैसे valid और active जो mobile नंबर से जब online आवेदन करेंगे उस ताइम आपका जो candidate सबीद हो उमिदबार को दुबार मैं कहना चाहता हूं जब आप online जब आवेदन करते हैं वही mobile नंबर इमेल आइड दीजे जो कि सक्रिय हालत में है जो active और valid हालत में है ठीक है यहां पर देखिए नेक्स्ट आभी बात करेंगे यहां देख सकते हैं जैसे आवेदन पत्र का आपका finalize करने के लिए आपका उपरांत यहां पर देखिए जो आपका जैसे आपका online application आप successfully submit कर लेते हैं उसके साथ साथ आपको उसको download करके उसका print भी आपको लेना होगा क्यूंकि यह जो print है आपको selection process में आपको जमाबी करना होगा जब document सत्यापन या counseling के लिए जो आपको बुलवाए जाएंगे ठीक है यहां next जो point देखिए आवेदन करने कि जो अंतिम्तिति तक आपका आवेदन पत्र को print देखिए आवेदन पत्र का जो print आप उसी टेट तक निकाल सकते हैं जो आपका application करने का अंतिम्तिति जैसे अर्थात आपका 31 October 2022 तक यह जो आपका print भग रहा है जैसे जो आप application submit किया उसका print आप ले सकते हैं उसके बाद नहीं मिलेगा ठीक है यहां पर देखिए कुछ जानकरी है जो maximum जो important जितने भी जानकरिया है मैं discuss किया ठीक है और इसमें एक चीज में advise करूंगा जो विहाराज्य के सभी जो candidates को जो candidates full notification को पढ़ना चाते हैं यहां पर वीडियो को पहुच करके आप लोग पढ़ सकते हैं या मेरा telegram में एक page है वहां पर इसको मैं share करूंगा telegram में जो page है word to success की नाम से उसका telegram page का जो link है इस video का description में मैं दे दूँगा उस link के माधियम से आप जो है 10-2022 रखा गया है तो सभी candidates को कहना चाहूंगा last minute का जो rush है मतलब वहां के लिए आप इंतिजर मत कीजिए आप time से पहले भल लिए क्यूंकि last 2-3 दिन जब रहता है तब website का काफी problem होता है काफी सारे बच्चे जो है आज करेंगे काल करेंगे करके इस तरह से करके वो last दिन यह जो वीडियो में मैं जो discuss किया जो point discuss किया जो बिहाराज्य के सभी जो candidate से इसको वीडियो को देखेंगे तो समझ समझ पाएंगे फिर भी अगर आप लोग का मन में अगर किसी प्रकर का संका है या सबाल रहता है तो मुझे comment section में ज़रूर comment करके पूछिएगा ठीक है इ जय बरत